भरतपुर में खुलेगा रेजिमेंटल हिजामा थेरेपी एक्सीलेंस सेंटर। केंद्र के संचालन के लिए 11 नवीन पदों का होगा सृजन। राज्य सरकार द्वारा प्रदेश में परंपरागत चिकित्सा प्रणालियों के विकास एवं विस्तार के लिए निरंतर महत्वपूर्ण फैसले किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी ने भरतपुर में यूनानी चिकित्सा के अंतर्गत रेजिमेंटल हिजामा थेरेपी का उत्कृष्टता केंद्र centre of excellence in regimental Hijama therapy खोले जाने की मंजूरी दी है। साथ ही केंद्र के संचालन के लिए 11 नवीन पदों के सृजन के प्रस्ताव को भी स्वीकृति दी है। केंद्र के संचालन के लिए प्रमुख चिकित्सा अधिकारी यूनानी, वरिष्ठ चिकित्सा अधिकारी यूनानी, ग्रेड प्रथम, लेबोरेटरी टेक्नीशियन और कनिष्ठ सहायक का एक एक पद, चिकित्सा अधिकारी यूनानी के दो, कनिष्ठ यूनानी नर्स कंपाउंडर के लिए पाँच पदों सहित कुल ग्यारह नवीन पदों का सृजन किया जाएगा। परिचारक, वार्ड बॉय, मसाजर, चौकीदार, गार्ड, स्वीपर, जमादार की सेवाएं आउटसोर्स के माध्यम से संविदा पर ली जाएगी। केंद्र के लिए 10 लाख रुपए की लागत से आवश्यक फर्नीचर एवं उपकरणों की खरीद की जाएगी। प्रारंभिक संचालन राजकीय चिकित्सा संस्थानों में उपलब्ध भवनों में किया जाएगा। श्री गहलोत के इस निर्णय से प्रदेश में परंपरागत चिकित्सा पद्धतियों को बढ़ावा मिलेगा। उत्कृष्टता केंद्र से स्थानीय लोग रेजिमेंटल हिजामा थेरेपी का लाभ ले सकेंगे। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, शेयर करेगा। धन्यवाद।